नमस्कार दोस्तों, अगर आपका भी phone Pe account block हो गया है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इसमें स्टेप बाय स्टेप तरीका बताने वाले हैं कि कैसे अपना phone Pe account Unblock कर सकते हैं। इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा देखें और ठीक से समझें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो शुरू करते हैं। जब आप अपना फोन पे ऐप ओपन करते हैं और यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालकर प्रोसीड करते हैं तो ठीक ऐसा ही प्रॉब्लम आपके सामने आता है, लॉगिन नहीं होता है। जब आप रीट्राई पे क्लिक करते हैं तो ऑटोमेटिक बैक हो जाता है। फिर से मोबाइल नंबर डालकर प्रोसीड करते हैं तो फिर वही प्रॉब्लम आता है। तो अब मैं जो करने जा रहा हूँ उसे आपको ध्यान से देखना है और यही तरीका अपनाना है अपना phone Pe account Unblock करने के लिए। सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल देना है और प्रोसीड करना है। अब आपको यहाँ पे दिखाई देगा कॉन्टेक्ट सपोर्ट, इस पे क्लिक करना है। अब नीचे आपको यहाँ पे कॉन्टेक्ट अस दिखाई देगा, इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालकर नेक्स्ट करना है और यहाँ पे टिक करना है। अब आपके सामने कुछ ऐसे ही फोटो आएगा जिसको सही सेलेक्ट करना है। आपको ऊपर लिखा हुआ मिलेगा कि किसका फोटो सेलेक्ट करना है इसमें से। जैसे ऊपर यहाँ पे लिखा हुआ है मोटरसाइकिल्स, तो यहाँ पे जितने खंड में मोटरसाइकिल है ना उसको सेलेक्ट करना है और नेक्स्ट करना है। फिर यहाँ पे जितना में मोटरसाइकिल है उसको सेलेक्ट करना है और वेरीफाई करना है। रोबोट वेरीफाई हो जाएगा। अब यहाँ पे सबमिट एंड गेट ओटीपी पे क्लिक करना है। अब आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा जो आपको यहाँ पे डाल देना है और सबमिट एंड गेट हेल्प पे क्लिक करना है। अब यहाँ अनेबल टू लॉगिन पे क्लिक करना है। आपको यहाँ पे अपना दो डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। पहला आपको यहाँ पे अपना आधार कार्ड अपलोड करना है और दूसरा यहाँ पे आपको अपना बैंक पासबुक अपलोड करना है। आधार कार्ड अपलोड करने के लिए यहाँ अटैच फाइल पे क्लिक करना है और यहाँ ऊपर थ्री लाइन दिखाई देगा, इस पे क्लिक करना है और आपको गैलरी में जाना है। जिस फाइल में आपका आधार कार्ड है उस फाइल को ओपन करना है और आपको अपना फ्रंट आधार कार्ड और बैक आधार कार्ड दोनों सेलेक्ट करना है और ऊपर डन करना है। आपका आधार कार्ड यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। अब बैंक पासबुक अपलोड करने के लिए यहाँ अटैच फाइल पे क्लिक करना है। ऊपर आपको थ्री लाइन दिखाई देगा, इस पे क्लिक करना है। गैलरी में जाना है। जिस फाइल में आपका बैंक पासबुक का फोटो है उस फाइल को ओपन करना है और अपना बैंक पासबुक सिलेक्ट करना है और ऊपर डन करना है। आप देख सकते हैं कि आधार कार्ड भी अपलोड हो गया है और बैंक पासबुक भी अपलोड हो गया है। अब आपको नीचे दिखाई देगा सेंड का ऑप्शन, इस पे क्लिक करके सेंड करना है। आपको यहाँ पे दिखाई देगा सपोर्ट टिकट सक्सेसफुली क्रिएटेड। अब आपको 24 घंटा वेट करना है। 24 घंटा के अंदर आपके मोबाइल पे कंपनी के द्वारा मैसेज आएगा किस कारण से आपका phone Pe account block हुआ है। इसी तरह से आपको भी अपना phone Pe account Unblock कराने के लिए कंप्लेंट करना है और 5 से 7 दिन वेट करना है। कंपनी के द्वारा आपका मोबाइल नंबर, आधार नंबर और बैंक अकाउंट नंबर वेरीफाई होगा। अगर सब कुछ सही पाया जाता है तो आपका फिर से अकाउंट Unblock कर दिया जाएगा और 5 से 7 दिन में आपका फिर से अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपका भी phone Pe account block हुआ है तो वो भी कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें।